Hello students, welcome back to our YouTube education channel Shikshan Academy. आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड एट्थ मैथमेटिक्स में chapter number four practical geometry NCERT syllabus में आपका एक्सरसाइज फोर फोर पॉइंट वन का क्वेश्चन वन में आपका थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे सोल्व करने जा रहे हैं। कंस्ट्रक्ट द फॉलोइंग, यहाँ पे फॉलोइंग क्वाड्रिलेटरल में first, that means third question. क्या बोला गया इसमें? Parallelogram more, M O N R E M O R E A, हमें एक पैरेललोग्राम बनाना है। तो सबसे पहले अगर आप पैरेललोग्राम ड्रॉ करने जा रहे हो तो उसकी प्रॉपर्टी आपको पता होना चाहिए। तो आपने देखा होगा इस तरह से अगर हम देखते हैं तो ये हमारा पैरेललोग्राम होता है। क्या इस तरह से देखते हैं तो पैरेललोग्राम नहीं होगा? तो यस, ये भी पैरेललोग्राम होता है। इस तरह से देखेंगे तो भी ये पैरेललोग्राम है, क्योंकि एक जो रेक्टेंगल बनता है वो भी एक तरह का पैरेललोग्राम है। पैरेललोग्राम में क्या होता है, अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं, ठीक है, और पैरेलल होते हैं। बस अब ये भी पैरेलल तो है ही, ये भी पैरेलल है, तो अब ये तुम्हारा रेक्टेंगल हो तो वो भी तुम्हारा पैरेललोग्राम होता है। चलिए, तो देखो अभी तक हम जो 4.1 में कर रहे हैं उसमें आपको फोर साइड्स एंड वन आपको डायगोनल दिए रहते हैं, ऐसे सम को हम कर रहे हैं। बट यहाँ पे देखोगे डेटा में आपको ओनली थ्री साइड्स दिए गए हैं या फिर एक डायगोनल दो साइड्स दिए गए हैं, ठीक है। तो सपोज यहाँ पे आपको ओ आर दिया गया है एंड आर ई, तो देखो ओ आर ये पास पास में है मतलब साइड है, आर ई ये भी पास पास में है मतलब साइड है, देन ई ओ, ई यहाँ है ओ यहाँ है, मतलब ये आपका डायगोनल है, ठीक है, ये डायगोनल है आपका। तो मतलब दो साइड और वन डायगोनल दिए गए हैं। अब आपको पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी पता है, अगर पैरेललोग्राम गिवन है तो दो अलग अलग साइड दिए गए हैं, ठीक है, अपोजिट साइड, तो अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं इन पैरेललोग्राम। तो लिख दोगे यहाँ पे in parallelogram, parallelogram opposite sides are equal, opposite side, यहाँ पे अपोजिट साइड्स आर इक्वल होते हैं, ठीक है, अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं। सपोज पहले इसका हम रफ फिगर बना लेते हैं। अगर हमें यहाँ पे मोर बनाना है सपोज, तो मेरे देखो ये मेरा एम ओ बना देता हूँ मैं, एम ओ, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ आर ओ आर बना देता हूँ, और यहाँ पे हो सकता है चलो यहाँ तक मैं कर देता हूँ, और ये मेरा हो गया। इसको मैंने एक पैरेललोग्राम समझ लो बता दी, बना दिया है, ठीक है। अब आपको गिवन क्या है, ओ आर ए वाली वैल्यू गिवन है सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे सिक्स है तो, और आपको क्या आर ई ए वाली वैल्यू गिवन है फोर पॉइंट फाइव। अब आपको पता है अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं, मतलब ये फोर पॉइंट फाइव है तो ये वाला एम ओ भी आपका फोर पॉइंट फाइव होगा। अब यहाँ पे आर ओ जितना है इतना ही ई एम भी होगा हमारा, ये भी सिक्स सेंटीमीटर। डायगोनल आपको दिया गया है ई ओ दिया गया है, ये आपका सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। तो देखो अब हम यहाँ पे साइड्स को लिख देते हैं, तो हमारे पास एम ओ कितना आ गया यहाँ से, M O is equal to O, यहाँ पे ई आर, ई आर मतलब R E is equal to four point five centimetre आ गया। इसी तरह आर ओ, तो ओ आर मतलब R O and E M, ये हमारे पास कितना आ गए सिक्स सेंटीमीटर। डायगोनल तो आपको यहाँ पे दिया गया ही है, ठीक है। E O is equal to seven point five centimetre. अब देख सकते हो four sides and one diagonal आपका दिया गया, जैसा हमने question number second and first में किया गया था, सेम एज इट इज आ गया। अब हम इसको आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। तो आपको ये रफ फिगर के हेल्प से आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है, जिससे सिंपल लगेगा। तो पहले देखो हम क्या करेंगे, एम ओ ड्रॉ करेंगे यहाँ पे ये वाला, उसके बाद जो डायगोनल आपको दिया गया थे ये वाला पॉइंट फाइंड करेंगे, ये वाले पॉइंट के बाद ये वाला पॉइंट, बाद में सबको ज्वाइन कर देंगे, हमारा यहाँ पे पैरेललोग्राम में भी जो है M O R E more ready हो जाएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले एम ओ, एम ओ में कितना लेना है, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लेना है। तो एम ओ को हम यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो ज़ीरो से आपको क्या करना है, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ड्रॉ कर देना है। तो ये मेरे पास ज़ीरो है, ये मेरे पास फोर, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर तक हमने इसको ड्रॉ कर दिया। तो ये क्या था आपका लाइन सेगमेंट जो है एम ओ है, कितना है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। नाउ अब हमें क्या करना है, एम को सेंटर लेके एक आर्क इधर से, ओ को सेंटर लेके एक आर्क इधर के, लेकिन रेडियस यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे सेवन। तो पहले हम सिक्स सेंटीमीटर का रेडियस लेके एम पे रख के एक आर्क लगा देते हैं। तो चलिए आपको स्केल ओपन कर लेना है इस तरह से, तो और सिक्स सेंटीमीटर का यहाँ पे ओपन कर लेना है आपको राउंडर। सिक्स सेंटीमीटर हमने ओपन कर लिया है, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, एम पे रख के आर्क लगा देना है। तो एम पे रखो ऐसे, एग्जैक्ट आपको एम पे रखना है एंड एक बड़ा सा आपको आर्क लगा देना है जिससे प्रॉब्लम ना हो बाद में हम आर्क लगाएं। यहाँ तक हमने आर्क लगा दिया। देन आपको क्या करना है, ओ पे सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का आर्क ओपन करना है। तो यहाँ पे हम सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का राउंडर ओपन करेंगे इस तरह से, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर देख सकते हो, एग्जैक्ट आपको ओपन करना है सेवन पॉइंट फाइव। देन ओ को एज अ सेंटर लेके एक आर्क लगा देना है जो पहले वाले प्रीवियस आर्क को कट करेगा। कौन से पॉइंट पे वो आप देख सकते हो, कौन सा पॉइंट है, ई पॉइंट है। तो यहाँ पे हमारा ई पॉइंट है, इसको मैं ई लिख देता हूँ। चलिए नेक्स्ट हमें ये वाला पॉइंट चाहिए, अब आर पॉइंट चाहिए। तो यहाँ से ओ से एक आर्क लगा दो, एक ई से, तो ओ से सिक्स सेंटीमीटर ले लो, यहाँ से फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ले लो। तो पहले हम ओ को एज अ सेंटर लेके सिक्स सेंटीमीटर रेडियस लेके और एक आर्क लगा देते हैं यहाँ पे। तो सिक्स सेंटीमीटर का रेडियस ओपन कर लेते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। सिक्स सेंटीमीटर का रेडियस है हमारा ओपन हो गया है, हो गया राउंडर। एंड अब क्या करना है, ओ से आर्क आपको ड्रॉ कर देना है। तो यहाँ से हम एक आर्क लगा देते हैं इधर, देख सकते हो यहाँ से हमने एक आर्क लगा दिया, ठीक है।
देन अब आपको ई से 4.5 सेंटीमीटर का आर्क लगाना है, जहाँ पे कट करेगा उसको हम आर पॉइंट दे देंगे। तो 4.5 सेंटीमीटर ये रहा, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ओपन कर लेंगे। ये रहा 4.5 सेंटीमीटर का आर्क ओपन हो गया, ठीक है। नाउ ई पे रख के आपको क्या करना है, इसको आर्क को लगा देना है। तो हमने ई पे रखा राउंडर को यहाँ पे, और एक आर्क यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया। अब ए आर्क जो है ये इसको कहाँ पे कट कर रहा है, पॉइंट आर पे, ठीक है, ये रहा आर। अब आपको ज्वाइन कर देना है सभी को। ये देखो इनको इनके साथ ज्वाइन कर देना है। यहाँ से हम क्या करेंगे, ये वाले पॉइंट को दोनों को ज्वाइन कर देंगे। देन ओ आर को ज्वाइन कर देंगे यहाँ से, ये हमारे पास ओ आर हो जाएगा। देन हम क्या करेंगे, यहाँ पे ई आर को ज्वाइन कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा पैरेललोग्राम जो है रेडी हो जाएगा, ठीक है। और जो डायगोनल दिया गया है इस डायगोनल को ड्रॉ कर देते हैं। तो डायगोनल हमारे पास क्या है, ओ ई, तो ओ से ई को आपको यहाँ पे मैच कर देना है, ज्वाइन कर देना है। तो ये हमारा रेडी हो गया है, ठीक है, रेडी। नाउ इसको आपको यहाँ पे डायमेंशन 4.5 सेंटीमीटर, ये आपका 6 सेंटीमीटर है, 6 सेंटीमीटर। देन आपका ए आर ई जो है वो 4.5 सेंटीमीटर है, एंड ये वाला जो है 6 सेंटीमीटर है, एंड डायगोनल जो आपका था वो 7.5 सेंटीमीटर आपको गिवन है। चलिए, तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन नंबर 3 कंस्ट्रक्ट करना था। नाउ इसका स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं, फिर आपको मैं शो कर दूंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो देखो, पहले आपने एम ओ ड्रॉ किया तो लिखोगे draw a line segment M O is equal to 4.5 centimetre. Then आपने एम को एज अ सेंटर लिया, तो with M as a centre and radius 6 centimetre draw an arc. With O as a center and radius 7.5 centimeter draw another arc which intersect previous arc at E. Then आप लिखोगे with O as a center and radius 6 centimeter draw an arc, and with E as a center and radius 4.5 centimeter draw another arc which intersect previous arc at R point. Then join EM, ER, RO and EO and thus MOR is, is the required parallelogram हमारा रेडी हो जाएगा। तो चलिए आपको इस तरह से दिखा देते हैं। ये हमारा क्या हो गया, स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। तो जैसा मैंने आपको ऊपर एक्सप्लेन किया उसी तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो प्लीज़ इसको शेयर करते रहिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।